हेलो बच्चों, my name is Om Chaudhary, I am faculty of mathematics at Santosh Academia. आज बेटा मैं आपके साथ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट डिस्कस करने जा रहा हूं, जिसका नाम है HowToFindRank। हम किसी भी वर्ड की रैंक कैसे निकालते हैं ये पूरा डिटेल में आपको एक्सप्लेन करने वाला हूं। और इतना श्योर है बेटा, अगर आपने सही से एक बार समझ लिया तो लाइफ में कभी भी आपको रैंक निकालने में कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। और आपका जो जेईई मेंस का इस बार एग्जाम हुआ था 2023 का, उसमें बेटा एक क्वेश्चन जेईई मेंस में आपका इसी रैंक से आया था। और मोस्ट ऑफ student रैंक निकालने में बहुत ही लेंदी प्रोसेस फॉलो करते हैं, जिससे कि उसका आंसर निकलने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। ठीक है, तो बेटा मैं आपको बहुत ही बहुत ही अच्छा कंसेप्ट आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करने वाला हूं। अगर आपने सही से इसको समझ लिया तो डेफिनेटली आप रैंक इजिली फाइंड कर पाएंगे। ठीक है, तो बेटा बने रहिए Santosh Academia के साथ, लाइक शेयर कमेंट करते रहिए। तो अब हम आते हैं अपने कंसेप्ट पर, HowToFindRank। ठीक है, तो सबसे पहला वर्ड में ले लिया पब्लिक। अब ये बेटा आपका 2023 के एग्जाम में, जेईई मेंस के एग्जाम में आया था। इसकी रैंक कैसे फाइंड करते हैं हम आपको यहां पर बताने वाले हैं। ठीक है, अब बेटा अब यहां समझेंगे, देखो पब्लिक में टोटल आपके जो लेटर गिवन है, टोटल अगर काउंट करते हैं टोटल 6 लेटर आपको गिवन है यहां पर। ठीक है, 6 अल्फाबेट आपको यहां पर गिवन है। अब अगर मैं इनको देखो, अगर नॉर्मली देखता हूं इसमें किसी का भी रिपीटेशन नहीं है, अगर मैं इनको अरेंज करूंगा तो कैसा अरेंज होगा बेटा? फर्स्ट प्लेस के लिए कितनी चॉइस है? 6, नेक्स्ट के लिए 5, अगर नेक्स्ट अगर देखते हैं क्या आएगा 4, नेक्स्ट क्या आएगा बेटा 3, नेक्स्ट क्या आएगा 2, नेक्स्ट क्या आएगा 1। तो अगर मैं इन 6 अल्फाबेट को अगर अरेंज करूंगा तो टोटल इतने अरेंजमेंट पॉसिबल है। तो क्या आएगा बेटा यहां से 6 5 जो आपका क्या आएगा 30, 30 इंटू अगर ये 4 करके आएगा आपका हो जाएगा 120, 120 इंटू 3 करो 360 इंटू 2 करो 720 इंटू 1 तो 720। तो यहां से पता लग गया कि यहां से पब्लिक जो वर्ड है इससे 720 वर्ड बन सकते हैं जिनका मीनिंग होगा या नहीं होगा। ठीक है, तो अब आपको चेक करना है कि ये, ये 720 जो वर्ड हैं इन वर्डों में पब्लिक की, पब्लिक जो वर्ड गिवन है अकॉर्डिंग टू dictionary में कौन से नंबर पे आएगा। ठीक है, तो अब समझेंगे ध्यान से देखिए। तो पहले चेक करते हैं बेटा अकॉर्डिंग टू dictionary अगर चेक करेंगे तो इसमें पहला जो देखो अल्फाबेट क्या है बी, क्योंकि ए तो इसमें है नहीं, ए होता तो 1 लिखते उसको, लेकिन ए के बाद क्या आता है बी, तो बी को लिख लिया फर्स्ट नंबर। उसके बाद इसमें दिख रहा सी है सेकंड नंबर, फिर उसके बाद क्या आएगा आई, ये आपका थर्ड नंबर, उसके बाद क्या आएगा एल, ये आपका फोर्थ नंबर, फिर पी आएगा ये 5 नंबर या 6 नंबर। ठीक है, और जो मिसिंग है उनको मैंने नहीं लिया है। तो यहां पर मैंने क्या किया अकॉर्डिंग टू dictionary इनको ऑर्डर में लगा लिया 1 2 3 4 5 6 के अकॉर्डिंग। ठीक है।
अब यहाँ से देखो कैसे रैंक निकालेंगे, देखिए बेटा ध्यान से, ठीक है? देखिए, अब पी के बने पी नंबर क्या बेटा? फाइव अब देखो फाइव से कितने यहाँ पर डिजिट छोटे, देखो वन भी छोटा है फोर भी थ्री भी टू भी तो फाइव से छोटे डिजिट कितने इसमें? चार। तो यहाँ लिखो अपॉन फोर यहाँ फोर लिख लिया। अब यहाँ पर आ रहा है सिक्स नंबर अब सिक्स से छोटे डिजिट कितने इसमें बेटा? ये भी चार। तो यहाँ लिखो फोर अब देखो वन वन से छोटा कोई भी नहीं तो क्या आएगा यहाँ पर? ज़ीरो। अब फोर देखो फोर से लेस कितने डिजिट है इसमें? टू तो आएगा टू। अब थ्री देखो थ्री से कितने डिजिट छोटा है? एक तो वन आएगा। और इससे छोटा कोई भी नहीं तो क्या आएगा? ज़ीरो। अब बाद में लिखेंगे बेटा आप zero factorial, one factorial, two factorial, three factorial, four factorial and five factorial. ये आपने लिख लिया, ऑर्डर में लिख लिया, ठीक है बेटा? ये आपने क्या लिख लिया? ऑर्डर में लिख लिया। अब यहाँ से क्या कर लिया? सॉल्व अगर करेंगे क्या आएगा? ये आपका होता है वन फैक्टर, देखो ज़ीरो फैक्टर होता है वन, इंटू करो तो ये ज़ीरो हो जाएगा, तो ये आपका आएगा ज़ीरो प्लस ये आपका हो जाएगा वन प्लस टू टू जा फोर, ये आपका फोर हो जाएगा प्लस ये आपका हो जाएगा बेटा ज़ीरो। फोर फैक्टोरियल क्या होता है बेटा आपका होता है ट्वेंटी फोर, ठीक है? तो ट्वेंटी फोर इंटू फोर करो क्या आएगा? ये हो जाएगा ninety six plus five factorial क्या होता है बेटा आपका? ये होता है वन ट्वेंटी। वन ट्वेंटी की अगर फोर से मल्टीप्लाई करूँगा, अगर मैंने एक सौ बीस की मल्टीप्लाई किससे की? चार से, तो ये आएगा चार सौ अस्सी। अब मैं अगर इनको प्लस करूँगा तो ये क्या आएगा बेटा आपका आएगा पांच सौ अस्सी प्लस एक पांच सौ इक्यासी, और इसमें प्लस एक और ऐड करते हैं तो पांच सौ इक्यासी प्लस एक, तो यहां से क्या आएगा पांच सौ बयासी। तो फाइव एटी टू पर ये आपका क्या जाएगा बेटा फाइव एटी टू पर ये आपका क्या होगा सेवन ट्वेंटी में से फाइव एटी टू पर पब्लिक जो वर्ड है वो आपका अकॉर्डिंग टू dictionary बन जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट बेटा देखते हैं दिल्ली, यहाँ पर दिल्ली के बने इसकी रैंक में निकालनी है। अब मैं दोबारा इसको अकॉर्डिंग dictionary अगर देखता हूं तो डी इसमें क्या आएगा फर्स्ट नंबर, ई आपका सेकंड नंबर, एच आपका थर्ड नंबर, आई आपका फोर्थ नंबर और ये आपका एल आपका फाइव नंबर पर आएगा, ठीक है। फिर सेम इसी तरह देखें तो वन ले लिया, वन से छोटे डिजिट इसमें कोई भी नहीं है तो यहां लिखेंगे आप जीरो। टू देखो टू, टू से छोटा भी इसमें कोई भी नहीं है तो ये भी क्या आएगा जीरो। अब देखो फाइव ले लिया, फाइव से छोटे डिजिट कोई भी है इसमें एक और दो, दो डिजिट है तो यहाँ टू लिखेंगे आप। थ्री से छोटे डिजिट कोई भी नहीं तो क्या आएगा जीरो, इससे छोटा भी नहीं है तो क्या आएगा जीरो, तो यहाँ लिखेंगे आप जीरो फैक्टोरियल, ये आपका वन फैक्टोरियल, ये आपका टू फैक्टोरियल और ये आपका हो जाएगा थ्री फैक्टोरियल और ये आपका हो जाएगा फोर फैक्टोरियल। अगर बेटा इन्हें सॉल्व करो क्या आएगा ये जीरो, ये भी जीरो, ये भी जीरो, ये भी जीरो, तो क्या आएगा टू टू क्या आएगा फोर, तो फोर आ गया आपका, फोर में प्लस वन कर लेते तो क्या आएगा फाइव। तो दिल्ली की जो रैंक है अकॉर्डिंग टू dictionary क्या होगी फाइव, और टोटल इसमें वर्ड कितने हैं इसमें देखो अगर देखें पांच है तो पांच में क्या आएगा फाइव फैक्टोरियल मतलब वन ट्वेंटी। अब वन ट्वेंटी में दिल्ली जो वर्ड होगा अकॉर्डिंग टू dictionary कौन से नंबर पाएगा, अकॉर्डिंग टू dictionary ये आपका फिफ्थ नंबर पाएगा, एक सौ बीस में इसका पांचवी रैंक है, ठीक है।
नेक्स्ट देखते हैं बेटा, यहाँ पर गिवन आपको रैंडम एक वर्ड गिवन है। अब रैंडम वर्ड की आपको रैंक निकालनी है अकॉर्डिंग टू dictionary. तो पहले चेक करो टोटल वर्ड कितने बेटे, एक तरह छह इसमें। तो यहाँ पर बनेगा सिक्स फैक्टोरियल, तो यह बनेगा सात सौ बीस। तो ये पता लगा ऐसा सात सौ बीस वर्ड पॉसिबल है। तो आपको ये चेक करना सात सौ बीस वर्ड में रैंडम की according to rank, according to dictionary क्या रैंक निकलने वाली है, क्या बनने वाली है, चेक करेंगे। देखिए ध्यान से। तो सबसे पहले आर ले लिया, आर से देखो यहाँ पर कितने वन टू थ्री सारे डिजिट छोटे हैं, तो कितने डिजिट हो गए पांच, तो यहाँ लिखेंगे फाइव। इससे डिजिट छोटा कोई भी नहीं, क्या लेंगे आप जीरो। इससे छोटे कितने बेटा एक, देखो टू और थ्री है तो यहाँ आएगा टू। इससे छोटा कोई भी नहीं तो क्या आएगा जीरो। इससे लेस कौन है वन, तो यहाँ आएगा वन, तो ये आपका आएगा जीरो। लास्ट में करेंगे आप zero factorial, one factorial, two factorial, three factorial, ये आपका फोर फैक्टोरियल, ये आपका आएगा फाइव फैक्टोरियल। अगर बेटा आप इन्हें सॉल्व करें क्या आएगा, ये आपका zero plus one plus zero plus three factorial क्या होता है बेटा सिक्स, तो ये आएगा सिक्स टू जा, ये आपका आएगा ट्वेल्व, ये आपका आएगा ट्वेल्व प्लस ये आपका हो जाएगा जीरो प्लस और फाइव फैक्टोरियल क्या होता है बेटा, ये होता है आपका वन ट्वेंटी। अगर वन ट्वेंटी के फाइव से करूंगा तो कितना आएगा, ये हो जाएगा सिक्स हंड्रेड। अब इन्हें प्लस कर लो तो क्या आएगा सिक्स वन थ्री, तो ये आएगा सिक्स वन थ्री आ गया, प्लस वन और कर लेते हैं क्या आएगा सिक्स वन फोर। तो यहां से पता लगा टोटल बेटा कितने वर्ड पॉसिबल थे, सात सौ बीस वर्ड पॉसिबल थे। सात सौ बीस में रैंडम जो वर्ड है इसकी क्या रैंक होगी अकॉर्डिंग dictionary, सिक्स वन फोर इसकी रैंक हो जाएगी। ठीक है, इस तरह आप रैंक फाइंड कर सकते हैं। अब देखिए यहां पर बेटा अब रिपीटेशन वाले आ गए यहाँ पर। ठीक है, अगर सिंगल आते सिंगल तो आप बहुत ही इजीली कर सकते हैं। अब यहां से हम देख लेते हैं जिसमें रिपीटेशन होता है, देखिए ध्यान से यहां पर एक वर्ड लिखा हुआ है इंडिया, तो इंडिया की आपको रैंक निकालनी है अकॉर्डिंग टू dictionary. तो बेटा पहले देखो टोटल इसमें कितने अल्फाबेट हैं, टोटल इसमें पांच अल्फाबेट हैं। तो यहां से क्या आएगा five factorial upon two factorial, क्योंकि यहां पर आई क्या आ रहा आपका टू टाइम आ रहा, तो क्या बन जाएगा five into four into three into two factorial upon two factorial. इससे ये कैंसिल, कितना है बेटा ये आपका आएगा ट्वेंटी, ये आपका सिक्सटी, टोटल सिक्सटी वर्ड बनने वाले हैं इसमें, और टोटल इसके सिक्सटी वर्ड बनने विदाउट मीनिंग और विद मीनिंग। अब चेक करना है कि सिक्सटी में इंडिया की अकॉर्डिंग टू dictionary कौन सा नंबर आने वाला है, कौन सी रैंक आने वाली है। तो समझेंगे ध्यान से बेटा, आई देखते हैं। अब देखो आई से छोटे डिजिट कौन कौन है इसमें, डी से छोटा है और आपका ए से छोटा है, तो वन और टू छोटे हैं, तो यहां से आएगा टू।
टू अपॉन टू फैक्टोरियल, क्योंकि आई इसमें देखो टू टाइम दिख रहा है। नेक्स्ट आ गया फोर, फोर से डिजिट कितने हैं? तीन छोटे हैं, तो ये आएगा थ्री। नेक्स्ट आपका इससे छोटा सिर्फ एक, ये तो क्या आएगा वन, इससे छोटा क्या आपका वन, ये आपका हो जाएगा जीरो, ठीक है। तो यहाँ पर आप करेंगे जीरो फैक्टोरियल, ये आपका क्या आ जाएगा वन फैक्टोरियल, ये आपका टू फैक्टोरियल, ये आपका थ्री फैक्टोरियल, ये आपका फोर फैक्टोरियल। तो सॉल्व अगर करते हैं बेटा क्या आएगा, ये जीरो, ये आपका हो जाएगा वन, ये आपका हो जाएगा टू, और ये क्या आएगा थ्री फैक्टोरियल क्या होता है सिक्स थ्री जा सिक्स थ्री जाएगा एटीन, प्लस टू से टू कैंसिल, तो ये आएगा फोर फैक्टोरियल। तो फोर फैक्टोरियल क्या आएगा बेटा, ये आ जाएगा ट्वेंटी फोर। अगर आप प्लस करेंगे तो ये आपका आएगा फोर्टी फोर, फोर्टी फाइव, तो फोर्टी फाइव में प्लस वन कर लो आप आएगा फोर्टी सिक्स। तो यहाँ से बेटा क्या रैंक आ गई इसकी, सिक्सटी में से फोर्टी सिक्स नंबर पे क्या आएगा, इंडिया वर्ड आएगा अकॉर्डिंग टू dictionary. अगर आप dictionary के अकॉर्डिंग अगर देखेंगे इंडिया वर्ड की जो रैंक है वो क्या है बेटा फोर्टी सिक्स है, ठीक है। फोर्टी सिक्स नंबर पर आपका इंडिया वर्ड आ जाएगा। नेक्स्ट के बने मुंबई। अब आपको चेक करना मुंबई की रैंक निकालनी है अकॉर्डिंग टू dictionary, कि dictionary के अकॉर्डिंग इसकी क्या रैंक होने वाली है। देखिए ध्यान से, तो सबसे पहले समझो कितने बेटा डिजिट हैं, देखो अल्फाबेट कितने, one two three four five six हैं, तो यहां से लिखेंगे आप सिक्स फैक्टोरियल अपॉन। अब यहां पर आपने ऑब्जर्व किया एम क्या है आपका टू टाइम है, एम का रिपीटेशन है, तो अपॉन आएगा टू फैक्टोरियल। अगर आप सॉल्व करेंगे क्या आएगा six into five into four into three, तो यहां से क्या आ जाएगा बेटा सिक्स फाइव जो क्या होता है थर्टी, थर्टी इंटू फोर आपका one twenty, one twenty into three आपका थ्री सिक्सटी, तो टोटल तीन सौ साठ वर्ड बनने वाले हैं। अब ये चेक करना है कि क्या तीन सौ साठ वर्ड में मुंबई की अकॉर्डिंग टू dictionary क्या नंबर आने वाला, क्या रैंक आने वाली, ये आपको चेक करना है, ठीक है। तो सबसे पहले देखो एम देख लेते हैं, एम बेटा कौन से नंबर पे है, फोर पे है, तो फोर से कितने डिजिट छोटे हैं यहाँ पर, टू वन थ्री, तो तीन डिजिट छोटे हैं तो थ्री आएगा, अपॉन आएगा टू फैक्टोरियल, क्यों, क्योंकि एम आपका टू टाइम है इसमें, देखिए ध्यान से, ठीक है। अब यू देखते हैं, यू से छोटे डिजिट कितने हैं, वन टू थ्री फोर, तो यहाँ पर आएगा फोर। फिर आप फोर से छोटे देखो कितने हैं इसमें, तीन, तो आएगा थ्री, इससे छोटा कितना आपका वन, ये आपका जीरो और ये भी आपका जीरो, ठीक है। तो यहाँ पर बेटा क्या बनेगा, जीरो फैक्टोरियल, ये आपका वन फैक्टोरियल, ये आपका टू फैक्टोरियल, ये आपका थ्री फैक्टोरियल, नेक्स्ट आपका फोर फैक्टोरियल, नेक्स्ट आपका फाइव फैक्टोरियल। अब अगर आप इसे सॉल्व करेंगे क्या आएगा बेटा, ये जीरो, ये भी जीरो, ये आपका हो जाएगा टू, और थ्री टू जा सिक्स, थ्री जा एटीन, आपका एटीन हो जाएगा, प्लस अब फोर फैक्टोरियल आपका होता है बेटा ट्वेंटी फोर इंटू फोर करो क्या आएगा नाइनटी सिक्स, प्लस अब यहां से अगर सॉल्व करते क्या आएगा फाइव फैक्टोरियल के बने, तो इसे क्या कर सकते हैं बेटा, फाइव फैक्टोरियल क्या होता है आपका वन ट्वेंटी होता है, क्या होता है वन ट्वेंटी को टू से डिवाइड करो क्या आएगा सिक्सटी, कि तीन से इंटू करो क्या आएगा वन एट्टी, तो ये आपका हो जाएगा वन एट्टी। अब इन्हें आप प्लस करो कितना आएगा वन एट्टी प्लस ट्वेंटी, ये आपका आएगा टू हंड्रेड, टू नाइनटी सिक्स, तो ये आएगा टू नाइनटी सिक्स में प्लस वन कर दो ये आपका आएगा 297। तो टोटल कितना था बेटा? 360 था। तो 360 में मुंबई की जो रैंक होगी अकॉर्डिंग टू dictionary कितनी होगी? 297। तो अगर आपको रिपीटेशन भी गिवन है तो इस तरह से आप बहुत ही इजीली आप रैंक फाइंड कर सकते हैं विद इन 10 टू 20 सेकंड में। इसके लिए आप, आपको पहले ऑलरेडी पता होना चाहिए फैक्टोरियल की वैल्यू क्या होती है। नॉर्मली 3 फैक्टोरियल, 4 फैक्टोरियल, 5 फैक्टोरियल, 6 फैक्टोरियल, ये थोड़ा learn कर लें जिससे कि आप डायरेक्ट वैल्यू पुट कर पाए ना, जिससे कि आप बहुत शॉर्ट ड्यूरेशन के अंदर इस तरह के प्रॉब्लम को चुटकी बनाने वाले हैं, ठीक है। तो बेटा बने रहिए Santosh Academia के साथ, लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you watching this video.